इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है. हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते. किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले. अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते है और आपको कोई side effect होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. P.Param D.500 injection is an antibiotic medicine that is used to treat severe infections of the skin, lungs, stomach, urinary tract, blood, and brain, यानी की, e.g. meningitis. यह infection पैदा वाले bacteria को बढ़ने से रोकता है. P.Param D.500 injection is commonly used to treat seriously ill patients admitted to the hospital. यह दवा एक health care professional की देखरेक में drip या सीधे injection के माध्यम से दी जाती है. डोस इन बातों पर निर्भर करेगी कि आपको किस प्रकार का infection है, वो शरीर में कहां है और वो कितना गंभीर है. अगर आपके लक्षनों में तेजी से सुधार हो रहा है, तब भी आपको निर्धारित अवधी तक injection लेना चाहिए. अगर आप इसे समय से बहुत पहले लेना बंद करते हैं, तो infection वापस आ सकता है या बिगड़ सकता है. कुछ लोगों को सिर्दर्द, मिचली आना, डायरिया, यानि की dust और rash जैसे side effect हो सकते हैं. ये side effect आम तोर पर अस्थाई होते हैं, और जैसे ही आपका शरीर दवा में adjust हो जाता है, वैसे ही चले जाते हैं. अगर inside effect से आपको परेशानी हो रही है या ये बने रहते हैं, तो डॉक्टर से संपर्ट करें. यदि आपको epilepsy है, आप liver या kidney की किसी समस्या से पीडित हैं, या आपको किसी antibiotic दवा से allergy है, तो इस दवा से इलाज शुरू करने से पहले, आपको अपने डॉक्टर को इस बारे में बताना चाहिए. इसका इस्तिमाल करते समय, आपको blood cell count और kidney function की निगरानी करने के लिए blood taste की सलाह दी जा सकती है. डॉक्टर की सलाह अनुसार इस दवा का इस्तिमाल गर्भावस्था और स्तनपान के दौरान करना सुरक्षित माना जाता है. विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद. अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें. और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके, नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें. और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें. धन्यवाद.